पिरत रुक करते उत्राखन की तमाम खबूर के साथ जहां हिमाचल प्रदेश विधानसभा चुनाब में कॉंगर्स के पक्षमें नतीजों के बाद कॉंगर्सी गत-गत हैं मोड़ा में कॉंगर्स कार करता हूँ जोरदार आतिश वाजी वा मिस्ठान पित्रन कर खोशी के असहार किया जोरान कॉंगर्स ने इससे चंता के जीत करार दिया कॉंगर्स जुलाद्यक्ष इतांबर पांडे ने बीजेपी पर निशाना साबते हुए कहा कि दिल्ली का एमसेड़ी चुनाब और अब हिमाचल प्रदेश के विधानसभा चुनाब ने सिद्ध कर दिया है कि बीजेपी के दिन पूरे हो गए है जनता अब भाजपा की करनी वक्कतनी को जान चुकी है उन्हें कहा कि राहुल गांदी देश भर में भारत जोड़ यात्रा निकाल रहे हैं जिसका शुब संकेत हिमाचल से देखने को मिला है मोडा से नसीम एहमद की रिपूर्ट देश में देश के कई राजियों जो विदान स्वा चुना हुए और लोक्स्वा चुना हुआ या दिल्ली में अंसिटी चुना हुआ इन चुनाओं ने शिद्ध कर दिया है मोडी जी और भारती जनता पाल्टी के अब दिन पूरे हो गए है अब जो है ये खाता कॉंग्रेश और कॉंग्रेश के जो सहयोगी दल है भारती जनता पाल्टी के विरोधी दल है उनने अपना खाता खोलना सुरू कर दिया है और राहुल गादी जेने जो भारे त्यात्रा पूरे देश में शुरू की है उसकी सुरूआत आध हिमानचल से करके दिखा दिखा आध पूरा देश अब कॉंग्रेश की तरफ और भारती जनता पाल्टी के विरोधी दलों की तरफ जाने लग गया है